Hello student, S N professional classes से मैं अमन गुप्ता आज आपके लिए लेकर आऊँ बेटा आपका Bcom के सेकंड सेमेस्टर में financial accounting में चैप्टर है insurance claim, उसका फर्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या कह रहा है फर्स्ट क्वेश्चन में आपको कह रहा है कि एक एक कारखाने में 15 अक्टूबर 2021 को आग लग गई। 15 अक्टूबर 2021 को आग लग गई है और हमारे से क्या कैलकुलेट करवा रहा है, हमारे से कैलकुलेट करा रहा है कि उपरोक्त सूचना से स्टॉक की हानि के क्लेम की राशि गणना कीजिए। आग लगने से जो वास्तव वास्तव में स्टॉक जलकर नष्ट हो गया है उसके लिए हमारे को इंश्योरेंस कंपनी से कितने अमाउंट का क्लेम करना है उसकी कैलकुलेशन करनी है। तो चलिए स्टूडेंट्स, इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए हमारे को मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट बनाना पड़ता है और उसके बाद क्लेम की वैल्यू निकालनी पड़ती है। और क्लेम की वैल्यू निकालने के लिए हमारे को एक चीज़ विशेष तौर पे ध्यान रखनी है बेटा कि ये तो हमारे को मालूम नहीं होता कि आग किस दिन लगनी है, इसका पहले से नहीं पता होता। तो हमारे को क्या निकालना होता है कि जिस दिन आग लगी उस दिन हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक कितना था और साथ ही साथ आग लगने से जो माल बचा लिया जाता है उसको टेक्निकल टर्म में बोलते हैं साल्वेज्ड स्टॉक, बचा लिया गया माल। तो क्लोजिंग स्टॉक में से साल्वेज्ड वैल्यू घटा देने के बाद जो वैल्यू बनती है वो कहलाता है हमारी क्लेम की अमाउंट। तो चलिए इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं इसको समझते हैं। क्वेश्चन में क्या इन्फॉर्मेशन दे रही है आपको, कह रहा है कि परचेज दिया हुआ है वर्ष के प्रारंभ से आग लगने की तारीख, आग लगने की तारीख क्या थी 15 अक्टूबर 2021। परचेज दिया हुआ है आपको क्वेश्चन में, फिर उसके बाद स्टॉक दिया है और ध्यान से देखेंगे बेटा स्टॉक जो दिया हुआ है वो 1 अप्रैल 2021 को दिया हुआ है, प्रारंभ की तारीख तारीख का, यानी कि ये ओपनिंग स्टॉक है। फिर हमारे को मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस दिया है, सेल्स दी हुई है during the time period from the beginning of the year to the date of fire तक। फिर उसके बाद ग्रॉस प्रॉफिट रेट दिया हुआ है, तो बेटा ध्यान रखेंगे ग्रॉस प्रॉफिट रेट 10% दिया है और ध्यान रखेंगे जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो हमेशा सेल्स पर निकलता है। अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं कहा गया, अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं कहा तो ये ध्यान रखेंगे ग्रॉस प्रॉफिट अगर परसेंटेज में दिया है तो उसे सेल्स के ऊपर कैलकुलेट करते हैं। और क्वेश्चन में सेल्स कितनी दी है, सेल दी हुई है 3 लाख रुपए, और जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो नेट सेल पर निकलता है और नेट सेल बराबर होती है हमारी actual sales minus sales return. तो जो सेल्स रिटर्न करने के बाद जो सेल्स आएगी उस पर कैलकुलेट किया जाता है। यदि क्वेश्चन में दी हुई है सेल्स रिटर्न तो उसे माइनस कर देंगे।
फिर उसके बाद वेजेस दी हुई है और फिर वैल्यू ऑफ स्टॉक साल्वेज, बचा हुआ स्टॉक का मूल्य ये दिया हुआ है दस हज़ार। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन कैसे करना था। तो स्टूडेंट्स हमारे को क्वेश्चन में सेल दी हुई है तीन लाख रुपए की, ओपनिंग स्टॉक अस्सी हज़ार रुपये का, परचेज दो लाख रुपए की, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस दस हज़ार रुपये के और वेजेस दी हुई है चालीस हज़ार रुपये की। और क्वेश्चन में ग्रॉस प्रॉफिट रेट दस प्रतिशत दिया है। ये दस प्रतिशत किसका निकालेंगे? सेल्स का निकालेंगे। सेल्स दी हुई है आपको तीन लाख रुपए की और तीन लाख रुपए का दस परसेंट कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा तीस हज़ार रुपये। तो डेबिट साइड का योग ज़्यादा है, ये आ जाएगा हमारा तीन लाख साठ हज़ार रुपये। अपोजिट साइड में लिख लेंगे तीन लाख साठ हज़ार रुपये। तो क्लोजिंग स्टॉक जो हमें नहीं पता होता वो कैसे निकलता है, बैलेंसिंग फिगर आ जाती है। डेबिट साइड का योग करेंगे और क्रेडिट साइड के अमाउंट को यानी कि सेल्स को घटा देंगे तो बैलेंसिंग फिगर क्लोजिंग स्टॉक निकल के आ जाएगी। अब insurance claim की अमाउंट कैसे निकालनी है, तो बेटा अमाउंट ऑफ क्लेम कैसे निकलेगा, value of closing stock on the date of fire. आग लगने वाली तिथि को क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू थी साठ हज़ार रुपये, जिसमें से हमने दस हज़ार रुपये का माल बचा लिया था आग लगने से। बाकी जो एक्चुअल लॉस हुआ वो हमें पचास हज़ार रुपये का हुआ, यही क्लेम की अमाउंट होगी। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन करना था। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन में क्या रिक्वायरमेंट है? दूसरे क्वेश्चन में कह रहा है ए के कारखाने में एक अक्टूबर 2021 को आग लग गई। निम्नलिखित विवरण से स्टॉक के इस क्लेम की राशि को निकालिए जो बीमा कंपनी से लिया जा सकता है। insurance claim की अमाउंट निकालनी है जो हमारे को बीमा कंपनी से दावा करना है। तो इसी प्रकार निकालेंगे क्वेश्चन को। क्या कह रहा है कि स्टॉक दिया हुआ है एक अप्रैल 2021 को। बेटा आग लगी थी एक अक्टूबर 2021 को, स्टॉक दे रहा है एक अप्रैल 2021 का, यानी कि ये क्या है हमारा ओपनिंग स्टॉक की वैल्यू दी हुई है पचास हज़ार रुपये की। फिर इसके बाद हमारे को क्वेश्चन में कह रहा है बेटा परचेज दी हुई है एक अप्रैल 2021 से आग लगने की तारीख एक अक्टूबर 2021 तक की तीन लाख रुपए की परचेज दी हुई है। फिर हमारे को कह रहा है goods withdrawn for personal use, A ने निजी प्रयोग के लिए माल आहरण किया। माल आहरण किया कितना, आठ सौ रुपये का। बेटा परचेज हम परचेज में से इसे माइनस कर देंगे, क्यों? परचेज में से इसको माइनस कर देते हैं। परचेज में से एक तो परचेज रिटर्न और यदि कोई माल निजी प्रयोग के लिए प्रयोग किया है तो उसको माइनस कर देते हैं। क्यों? क्योंकि हम बेटा बिजनेस के अंदर वही परचेज कंसीडर करेंगे जो बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से माल बेचने के लिए हमने खरीदा है।
है ना। तो इसलिए परचेज में से इस निजी प्रयोग के लिए लिए गए माल की राशि को घटा देंगे। फिर इसके बाद सेल्स दी हुई है एक अप्रैल 2021 से एक दस दो हज़ार इक्कीस तक की, ये चार लाख रुपए ले लेंगे। फिर इसके बाद चार हज़ार रुपये का बिका हुआ माल ए को लौटा दिया गया, यानी कि सेल्स रिटर्न की राशि है, ये चार हज़ार रुपये सेल्स सेल्स में से माइनस कर देंगे। फिर इसके बाद कह रहा है कि बिक्री पर औसत सकल लाभ चालीस प्रतिशत है। बेटा चालीस प्रतिशत किसका लेंगे? नेट सेल का, यानी कि सेल्स में से सेल्स रिटर्न घटाने के बाद जो राशि आएगी उसका चालीस प्रतिशत लेंगे। और आगे कह रहा है कि आग से बचाए हुए स्टॉक का मूल्य यानी कि साल्वेज्ड स्टॉक की वैल्यू कितनी है? ग्यारह हजार छः सौ। चलिए देखते हैं क्वेश्चन कैसे करेंगे। सेल्स चार लाख रुपए की दी हुई है, इसमें से सेल्स रिटर्न माइनस कर देंगे तो नेट अमाउंट आ जाएगी तीन लाख छियानवे हज़ार रुपये। ओपनिंग स्टॉक पचास हज़ार रुपये का दिया हुआ है, परचेज तीन लाख रुपए की, उसमें से आठ सौ रुपये का आहरण कर लिया गया, आठ सौ रुपये का माल निजी प्रयोग के लिए निकाल लिया, तो नेट परचेज आ गई दो लाख निन्यानवे हज़ार दो सौ। सेल्स थी चार लाख की, उसमें से सेल्स रिटर्न चार हज़ार घटा देंगे तो तीन लाख छियानवे हज़ार का चालीस प्रतिशत ग्रोस प्रॉफिट आ जाएगा। क्वेश्चन में परसेंटेज दी थी, ग्रोस प्रॉफिट परसेंटेज चालीस परसेंट दी है, जो कि सेल्स पे आ जाएगी एक लाख अट्ठावन हज़ार चार सौ रुपये। बैलेंसिंग फिगर हमारी क्लोजिंग स्टॉक निकल के आ जाएगी, जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन में भी करा था हमने। तो क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू कब की है ये? एक दस दो हज़ार इक्कीस को जब आग लगी तो क्लोजिंग स्टॉक था एक लाख ग्यारह हज़ार छः सौ रुपये का। इसमें से हमने आग लगने से माल बचा लिया, साल्वेज स्टॉक हो गया ग्यारह हज़ार छः सौ का क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो जो इंश्योरेंस कंपनी से अमाउंट क्लेम करना है दावे के लिए वो निकल के आ जाएगा एक लाख रुपए का स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स इस प्रकार क्वेश्चन नंबर एक और क्वेश्चन नंबर दो का सॉल्यूशन आज के सेशन में हमने देखा। आप इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, आगे के सेशन में इससे आगे के क्वेश्चन करेंगे। यदि आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप बेटा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, ताकि अपने नेक्स्ट सेशन में हम आपकी जो डाउट है उनको क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ स्टूडेंट्स इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सकेंगे।